क्या आपके भी पीरियड्स बहुत बहुत पेनफुल होते हैं? और डॉक्टर ने शायद आपको बताया कि आपको Endometriosis है। अच्छा, तो इतना लंबा शब्द सुनकर डरिएगा मत। आइए समझते हैं पहले कि Endometriosis होता क्या है और ये इशू क्यों हो गया, पर आसान भाषा में जो कि आपको और हमें दोनों को समझ में आए, ठीक है। तो Endometriosis जो है ये आपके यूट्रस के अंदर की लाइनिंग होती है, जहाँ पर डेली के हिसाब से हम फीमेल्स के टिश्यूज़ और ब्लड सेल्स डिपॉजिट होते जाते हैं। अब अगर तो मेटिंग हो जाती है, अगर स्पर्म आ जाता है और मेटिंग हो जाती है, तो इन्हीं ब्लड सेल्स से आपका fetus फॉर्म होता है। पर अगर मेटिंग नहीं होती है तो यही ब्लड सेल्स मेंस्ट्रुअल फ्लो के तौर पर हमारे मंथली साइकिल्स से निकल जाते हैं। तो ये लाइनिंग जब थिक हो जाती है, इसका क्या मतलब होगा? आसान भाषा की बात कर रहे हैं तो कोई भी डिपोजिशन निकल नहीं पा रहा है, डिटॉक्स नहीं हो पा रहा है आपके सिस्टम का सही से। इस कारण वो कभी-कभी ओवरग्रोथ भी हो जाती है। तो इसका आ, इसका प्रोसीजर, इसका सॉल्यूशन एलोपैथी में क्या दिया जाता है, तो स्क्रेपिंग करवा लो, लेप्रोस्कोपी करवा लो। पर ये दोनों चीज़ें ना टेम्परेरी सॉल्यूशन होता है, क्योंकि जिस कारण से वो लाइनिंग थिक या थिन हो रही है उसका तो कोई इलाज हुआ नहीं है, वो टेंडेंसी पर तो काम हुआ नहीं है, और ये समस्या अंदर के इंटरनल इनवॉलेंटरी ऑर्गन की समस्या है। तो ये जो आपने डिपॉजिट हटा दिया, स्क्रेपिंग करा ली, लेप्रोस्कोपी करवा ली, ये टेम्परेरी सॉल्यूशन है। दो महीने बाद ये चीज़ वापस डेवलप हो जाएगी और अगर आप बार-बार सर्जिकल इंटरवेंशन करवाएंगे तो आपके ऑर्गन डैमेज होने का रिस्क बढ़ जाएगा। तो फिर क्या करें, परेशान रहें, हर महीने ये पेन सहें और पीरियड्स के पहले और बाद का भी ट्रॉमा हम ही सहें? नहीं, ऐसा नहीं है। हमारी जो कुंभक थेरेपी है इससे ये प्रॉब्लम रूट से ठीक हो सकती है। आपके जिस टेंडेंसी, जिस एरिया ऑफ वीकनेस के कारण ये इशू आ रहा है वो क्योर हो सकता है। तो काम कीजिए अपने इंटरनल इनवॉलेंटरी ऑर्गन और ऑर्गन सिस्टम पर आयुर्वेद के ब्रह्मास्त्र कुंभक थेरेपी के साथ। कैसे करेंगे ये जानने के लिए नीचे दिए हुए लिंक पर क्लिक कीजिए, वेबिनार अटेंड कीजिए और सारी जानकारी पाइए। Thank you.